जब भी बात आती है स्टूडेंट्स के लिए subject change करवाने की, और ऐसी सिचुएशन कब बनती है जब फर्स्ट टाइम है जो कॉलेज में जब बच्चे का एडमिशन होता है या फिर जैसे ही एडमिशन होता है न्यू सेशन में, और सबसे पहले तो चॉइसेस दी जाती है बच्चे को, तो उसके बाद है जो पहला सिलेक्शन सब्जेक्ट का वो वहीं कर लेता है। लेकिन बाद में कभी कभार को इंसिडेंटली ऐसा होता है कि स्टूडेंट का है जो कहीं विचार बदल जाना या फिर सब्जेक्ट को है जो थोड़ा सा डीप से नहीं समझ पाना, क्योंकि सब्जेक्ट है जो किसी भी प्रकार का कोई भी एक सब्जेक्ट हो उसमें अगर आप एक्सपर्ट हो तो वो एक बहुत अच्छी बात होती है। तो कभी कभार बच्चे हैं जो शुरुआत में ऐसी दिक्कत कर लेते हैं तो फिर उनको फिर बाद में लगता है कि मैं अब है जो subject change कैसे करवाऊं, चाहे वो कोई सी भी यूनिवर्सिटी हो या फिर कॉलेज को लेकर भी हो। हालांकि कॉलेजेस सारे के सारे अंडर होते हैं यूनिवर्सिटी के। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में Justine English में। आज हम बात करेंगे कि how to change subject in university and colleges for students. तो subject change करने की बात जब पहली बार जब आती है तो उसमें अगर है जो पहली बात तो आपके सारे के सारे DOCUMENTS है जो कंप्लीट होने चाहिए ताकि उसके लिए आप है जो एलिजिबल तो रहो। दूसरी बात ये आती है यहाँ पर कि आप यूनिवर्सिटी भी जाओगे या फिर कॉलेज में भी जाओगे तो वो आपने जो सबसे फर्स्ट टाइम पे हर जो सब्जेक्ट का जो चयन किया था, जो चूज़ किए थे, वो सब्जेक्ट तो आपके पास रहने ही वाले हैं। वो तो मतलब उनको तो अपन है जो टाल ही नहीं सकते। लेकिन आपको करवाना है change ऐसी स्थिति में, तो उस स्थिति में है जो आपका काम कॉलेज से तो होगा नहीं, आपको विजिट करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी या फिर है जो अगर आपके वीडियो को सबसे पहली बात तो पूरा ध्यान से देखना, अगर उसके बाद भी है जो आप यूनिवर्सिटी जाते हो या फिर कॉलेजेस में कोई इन्फॉर्मेशन लेते हो तो कुछ एक कॉलेज तो ऐसे होते हैं तो उनमें है जो वो subject change करने के लिए बिल्कुल आसानी से वहाँ पर subject change हो जाते हैं। लेकिन कभी कभार ऐसे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ होती है जहाँ पर है जो सीट्स के अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट की सीट्स के अकॉर्डिंग है जो बच्चों को सब्जेक्ट दिए भी जाते हैं, अलॉट कर दिए जाते हैं। चाहे उसने है जो 3 सब्जेक्ट जो भी उसने जो चयन किए हैं वो तो उनमें कभी कभार उनमें फेरबदल होके भी आ जाता है, वो change होके भी आ जाते हैं। तो ऐसे में बच्चों को है जो subject change करवाने की ज़रूरत पड़ती है। अब उसके बाद है जो रही बात कुछ एक कॉलेजों की, तो वो साफ साफ मना कर देते हैं बच्चे से कि अब है जो सब्जेक्ट का change होना या फिर विषय में परिवर्तन करना अब बिल्कुल भी संभव नहीं है। लेकिन कुछ कॉलेजों में ऐसा होता भी है कि वाकई नहीं रहता, क्योंकि कोई दूसरा बच्चा है जिसको जो सब्जेक्ट मिला है हो सकता है वो change नहीं करवाना चाहता हो, तो सीट है जो एम्प्टी नहीं हो, खाली नहीं हो। अब फिर उसके बाद है जो फिर बच्चा है जो अधिकतम लेवल पर या फिर ज़्यादा से ज़्यादा वो बच्चा यूनिवर्सिटी विजिट करता है, वहाँ पर उसको है जो साफ साफ मना कर दिया जाता है। जबकि ये ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन है कि आप है जो अपना subject change करवा सकते हो। और पूरी बात ये रही, इसमें मैं थोड़ा एड ऑन और करूँगा एक टर्म्स एंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग या फिर एक ब्रैकेट में मानो कि अगर आपने है जो Exam form फिल कर दिया है तो भी रेयर चांसेस में आप है जो subject change करवा सकते हो। और अगर आपने एग्जामिनेशन फॉर्म है जो फिल नहीं किया है या फिर फिल कर दिया है और सबमिट नहीं किया है तो भी है जो आप है जो subject change करवा सकते हो। लेकिन ये एक विद्यार्थी के लिए बड़ा मुश्किल भरा काम रहता है, इसीलिए है जो हमारी टीम ने है जो आपके सॉल्यूशन के लिए कि आपकी है जो प्रॉपर प्रॉब्लम क्या है वो एक तो है जो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर है जो अपनी प्रॉब्लम शेयर करोगे, और उसके बाद है जो फिर भी अगर आपको है जो हालांकि रेस्पॉन्स आपको प्रॉपर मिलेगा, लेकिन वहाँ पर आपको एक हेल्पलाइन नंबर भी दिए जाएंगे, उन नंबर पे भी है जो आप व्हाट्सएप के थ्रू हमारी व्हाट्सएप बिज़नेस है वो लगभग हमारी टीम है तो उनमें से आपको है जो भी एक्सपर्ट्स है इस बारे में जो आपकी प्रॉब्लम है उस बारे में अगर वो नॉलेज रखते हैं तो वो आपको है जो बिल्कुल जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी है जो आपको गाइड करेंगे और आपको सलाह और सुझाव देंगे। धन्यवाद। अगर वाकई अगर वीडियो है जो आपके लिए हेल्पफुल थी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सकता है तो लाइक भी कर दीजिए। Thank you so much.